दोस्तों, इस दुनिया में जीना है तो आपको स्ट्रांग और शक्तिशाली होना पड़ेगा, वरना ये दुनिया आपको जीने नहीं देगी। उसी तरह से अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो याद रखिए आपको मौका कोई नहीं छोड़ना है, हमेशा पॉजिटिव रह के हर वैकेंसी के लिए अप्लाई करना है। आपको बता दूं आज की वैकेंसी में 14 पोस्टें हैं। काफी सारे लोग नेगेटिव होंगे कि 14 पोस्टों में क्या अप्लाई करें, लेकिन 14 में से आपको सिर्फ एक वैकेंसी की जरूरत है, तो मेरे हिसाब से ये 14 काफी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो इसे और भी लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। फिलहाल बात करने वाला हूं इंडियन नेवी के अंदर 14 वैकेंसी की, जिसके अंदर आपको सफाई वाला एमटीएस की वैकेंसी मिलेगी। सफाई वाला के अंदर और भी बहुत सारे वर्क होते हैं, सिर्फ सफाई करना ही जरूरी नहीं होता, ये चीज का ध्यान रखिए। आपको पेस्ट कंट्रोल वर्कर की वैकेंसी मिलेगी, आपको कुक की वैकेंसी मिलेगी, आपको फायर इंजन ड्राइवर की वैकेंसी मिलेगी। काफी सारे लोग पूछते हैं कि जो मैं फॉर्म आप सबको बताता हूं वो फॉर्म हम कहां से डाउनलोड करें और कहां पे मिलता है। कैफे में जाते हैं तो वो कहते हैं फॉर्म नहीं आया है। मैं 100% गारंटी लेता हूं ये फॉर्म अगर आप इंप्लॉयमेंट न्यूज में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, क्योंकि मैंने भी वहीं से लाया है। तो आप एक काम करो, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूं, samajayakya डॉट इन, ये जो आपके सामने है, आप इस पेज पे आए और इस पेज पे आने के बाद बिल्कुल नीचे आए, नीचे आने के बाद ये जो download detail advertisement and application form है यहां पे क्लिक करें और उसके बाद इस फॉर्म को आप डाउनलोड करें और 21 दिनों के अंदर अंदर अप्लाई करें। दोस्तों 21 दिनों के अंदर आपने अप्लाई करना है, लेकिन कहां से लेके date of publication, date of publication होती है कि ये न्यूज़पेपर में कब आया था। दोस्तों ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज में आपको बता दूं 24 अगस्त 2019 को आया था। तो 24 अगस्त से अगर आप 21 दिन इसके काउंट करेंगे तो वो आपके बन जाएंगे तकरीबन, आपको बता दूं 14 सितंबर 2019। लेकिन अगर आप कुछ स्पेशल एरिया से आते हैं, जैसे कि आप लोग आते हैं मणिपुर से, आप लोग आते हैं असम से, मेघालय से, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम से, नागालैंड से, Tripura, Sikkim, Ladakh division of Jammu and Kashmir state, Lahaul Spiti district of Pangi sub division, Chamba district of Himachal Pradesh, Andaman and Nicobar island, Lakshadweep से आते हैं, तो आप 28 दिनों के अंदर अंदर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपकी डेट तकरीबन अप्रोक्सीमेटली 21 सितंबर बनेगी। तो आप लोग भी काउंट जरूर कीजिए, 24 अगस्त को यह फॉर्म एडवर्टाइजमेंट में आ चुका है। फिर से बता दूं, यह लिंक samajayakya डॉट इन, गूगल में भी आप सर्च करके आ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इस पेज का लिंक दे दिया है। आप लोग इसके लिए ऑफलाइन अप्लाई करेंगे, ये डिफेंस की ही जॉब है, लेकिन ये सिविल जॉब है, यानी कि जिसमें सुबह जाते हैं शाम को घर आ जाते हैं। लेकिन अगर आपकी ड्यूटी शिफ्ट में हुई तो फिर आप शाम को घर नहीं आ पाएंगे। ऑल इंडिया लाइबिलिटी है, कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हैं। स्टार्टिंग में तो ये कुछ पर्टिकुलर स्टेट में करेंगे। आपकी एग्जाम लोकेशन मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये आपको ऑफलाइन एडमिट कार्ड जब आपका आएगा उसी में पता चलेगा।
अभी एडमिट कार्ड की डेट इन्होंने निर्धारित नहीं की है। इसमें ऑल इंडिया से सिर्फ मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपका रिटन एग्जाम भी होगा, स्किल टेस्ट भी होगा एज पर पोस्ट आप जिसके लिए अप्लाई करेंगे, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा 100 मार्क्स का, जिसमें हिंदी इंग्लिश आप दोनों लैंग्वेजेस में पेपर दे सकते हैं। नोटिफिकेशन के लिए आप प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैं फिर से बता रहा हूं। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। यहां पे अगर आप एमटीएस या पेस्ट कंट्रोल वर्कर के लिए अप्लाई करते हैं तो आप सिंपल 10वीं पास हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कुक की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 10वीं के साथ साथ 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी रखने वाले होने चाहिए। फायर इंजन ड्राइवर के लिए 10th with 3 year experience यहाँ पे मांगा हुआ है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। एज लिमिट मैं आपको बता दूं, आपको 18 से 25 साल भी है, 18 से 27 साल भी है, 18 से 30 साल भी है। तो किस पोस्ट के लिए कितनी एज है, चलिए वो भी हम यहाँ पे जान लेते हैं ध्यान से। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि अगर आप पेस्ट कंट्रोलर के लिए अप्लाई करते हैं 18 से 25 है, सफाई वाला एमटीएस के लिए करते हैं 18 से 27 और कुक के लिए करते हैं तो 18 से 25 ही है। आप अगर फायर इंजन के लिए करते हैं तो 18 से 30 साल है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके अलावा कि ये फॉर्म हमें जब भेजना है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स इसके साथ भेजने हैं, ये सबसे जरूरी होता है। तो देखिए, आपने दो एडिशनल यानी कि अलग से फोटोज भेजनी है, जिसके पीछे आपने उनको सेल्फ अटेस्टेड करना है, आपका फुल नेम पीछे फोटो के आपने लिखकर भेज देना है। आपने सर्टिफिकेट आपके जो 10th 12th के हैं वो दोनों भेजने हैं। अगर आप 12वीं के बेसिस पे भेज रहे हैं, अगर आप 12th के बेसिस पे अप्लाई कर रहे हैं तो 12th के। आपने self attested copy proof of date of birth 10th की भेजनी है, यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट पे आप 10th का सर्टिफिकेट भेज सकते हैं। आप एस सी एस टी से हैं तो अपना सर्टिफिकेट भेज दीजिएगा। आप इसके साथ अपने जितने भी बाकी सर्टिफिकेट्स हैं आपके पास एडिशनल, अगर किसी के पास कोई एक्सपीरियंस है तो वो भेज सकता है, जैसे कि किसी पोस्ट में 1 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। अब बात आती है कि ये फॉर्म हमें कहां भेजना है और इसके साथ क्या भेजना है। देखिए, डॉक्यूमेंट तो बता दिए, क्या इसके साथ एनवलप भेजना है? जी हाँ, आपने 23 बाय 13 का एनवलप भेजना है, जो कि पोस्ट ऑफिस में बोलिएगा मुझे 13 इंटू तेरह का एनवलप दीजिए और साथ में 45 रुपीस की स्टाम्प आपने उस एनवलप के ऊपर लगाकर खाली एनवलप आपने भेजना है डॉक्यूमेंट के साथ। अब ऊपर वाला लिफाफा आपने सिर्फ उतना लेना है जितने में आपके सारे डॉक्यूमेंट्स आ जाएं, ठीक है। तो ये चीज हो गई। अब ये फॉर्म कहां भेजना है, ये सबसे जरूरी और बड़ा सवाल यहां पे आपसे पूछा जाएगा, जो आप मुझसे पूछने वाले होंगे। आपने इस फॉर्म को भेजना है the flag officer commanding in chief for staff officer civilian recruitment cell headquarter southern naval command Kochi 68002004। तो ये है इनका कंप्लीट एड्रेस। दोस्तों ए फोर साइज के ऊपर आपने इनका एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करवाना है, जो कि आपको नीचे यहां पे दिया गया है कंप्लीटली। आप इसे डाउनलोड करके प्रिंट करवा सकते हैं यहीं से, आप कोई इशू नहीं है। इस फॉर्म को कैसे फिल करना है मैं आपको पेन से खुद फिल करके बताऊंगा अगली वीडियो में। अगर आप चाहते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चाहते हैं मैं अच्छे से एक एक्सप्लेन करके आपके लिए ये वीडियो लेकर आऊं। मिलता हूं आपके साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और याद रखिए हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चैनल भी अब ग्रो कर रहा है, तो आप इसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि यहां पे भी मैं वैकेंसी अपलोड करता रहता हूं। मिलता हूं आपके साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। samajayakya?